Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इंपॉर्टेंट इसलिए कहूँगा, रीजनिंग का चैप्टर है, लेकिन इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि आपको इस तरह की आकृति दे दी जाए और आपको जब इस तरह की आकृति दे दी जाएगी तो आपको नहीं पता इसमें कितने वर्ग हैं। काउंट करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा, काउंट करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा। इसीलिए मैं आपको ट्रिक से बताऊंगा और ट्रिक एकदम सटीक वाली, हमेशा सही आंसर आएगा ऐसी ट्रिक। सबसे पहले बेसिक क्वेश्चन, इसमें कितने वर्ग हैं गिन के बताऊं। एक वर्ग, दो वर्ग, तीन वर्ग और चार वर्ग, ठीक है, छोटे छोटे, और उसके बाद में ये बड़ा वाला वर्ग, पांच वर्ग हैं इसमें। <coughs> अगर आप इस तरीके से काउंट करें जैसे कि ये वाला ऐसे, तो ये वर्ग नहीं हो गया, ये आयत हो गया। इस तरीके से ना गिने, ठीक है, इस तरीके से गिनेंगे ये वर्ग। वर्ग का मतलब होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो। अगर मैं ऐसे गिनूंगा तो इसकी चारों भुजाएं बराबर होंगी क्या? नहीं होंगी, ठीक है। तो इस तरह की आकृति हो उसमें कितने वर्ग होते हैं? पांच, एक दो तीन चार और एक ये बड़ा वाला पांच, ठीक है, पांच वर्ग हो गए। लेकिन इसका तरीका क्या है? तरीका ये है कि यहां पर टू, एक दो और एक दो ऐसे काउंट करेंगे, एक दो और ऐसे काउंट करेंगे एक दो। तो आपको करना क्या है, अगर इधर भी दो और नीचे की तरफ चले तब भी दो, मतलब जो सिमेट्री आपका सेम है, जैसे कि टू इंटू टू का हो, थ्री इंटू थ्री का हो, फोर इंटू फोर का हो, तो करेंगे क्या, एक तरफ वाली जो संख्या है उनका Square कर लो, ठीक है, एक तरफ वाली जो संख्या उनका Square, जैसे एक है तो मैं एक का Square करूंगा, प्लस दो है तो मैं दो का Square करूंगा, बस दो ही है ना, एक तरफ वाली संख्या का Square कर लो, तो एक का Square एक प्लस दो का Square चार, एक और चार कितना हो गया पांच। ये मेरी ट्रिक है, ठीक है। वैसे भी पांच थे जब एक एक गिने और ट्रिक से गिना तब भी पांच, एक दो तीन ऐसे चले तीन, और नीचे की तरफ चलेंगे तो एक दो तीन ऐसे भी तीन बैठेंगे तो थ्री इंटू थ्री हो गया ये। तो एक तरफ वाली संख्याओं का सभी का वर्ग कर लो आप, एक तरफ वाली, चाहे इधर कर लो चाहे इधर वाली, किसी का भी वर्ग कर लो। तो एक का वर्ग करूंगा मैं एक, दो का वर्ग करूंगा मैं चार और तीन का वर्ग करूंगा मैं नौ, सबको जोड़ना है, ठीक है। एक और चार पाँच, पाँच में नौ जोड़ूंगा चौदह, तो इसका मतलब इसमें कितने वर्ग होंगे भाई, इसमें होंगे आपके चौदह वर्ग, ठीक है। इसमें कितने वर्ग होंगे, चौदह वर्ग होंगे इसमें। बात क्लियर हुई। अब इसी तरीके से आगे चलते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ऐसे चले तब भी चार, ऐसे चले तब भी चार, तो सिमेट्री सेम है, जैसे टू इंटू टू टू था, थ्री इंटू थ्री था, फोर इंटू फोर, तो एक तरफ वाली सभी संख्याओं का वर्ग कर लो, एक तरफ वाली सभी संख्याओं का वर्ग कर लो, ठीक है। एक का वर्ग करूंगा एक, दो का करूंगा चार, तीन का करूंगा नौ, चार का करूंगा सोलह, सभी को ऐड कर लीजिए भाई, सभी को ऐड करना है।
सोलह में नौ जोड़ूंगा पच्चीस, पच्चीस में चार जो उनतीस, उनतीस में एक जोड़ूंगा तीस। इसका मतलब इस आकृति में आपके कितने वर्ग हो जाएंगे, तीस। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर अगर सिमेट्री हमारा सेम ना हो, जैसे ऐसे चले तो चार और ऐसे चले तो तीन आ जाए, तब क्या करना है? जब सिमेट्री सेम ना हो तब क्या करना है उसे देखेंगे, ठीक है, उसे भी छोड़ेंगे नहीं, वो भी बताएंगे उसमें क्या होता है। सबसे पहले तो ये समझ में आ गया जब सिमेट्री हमारा सेम है तो एक तरफ वाली सभी संख्याओं को वर्ग करके जोड़ दो, वो आपका बिल्कुल सही आंसर है। अब देखेंगे कि सिमेट्री जब सेम ना हो तब क्या करना है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, चलिए काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच हो गया। इधर काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच, तो हमारा क्या है, ऐसे चले पाँच, ऐसे चले तब भी पाँच, सिमेट्री सेम है। और जब सिमेट्री सेम है तो क्या करेंगे, एक तरफ वाली सभी संख्याओं का वर्ग करेंगे, ठीक है। तो एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस। सभी को क्या करना भाई, सभी को जोड़ना है। सोलह में जोड़ जोड़ा पच्चीस, पच्चीस में चार उनतीस, उनतीस में एक जोड़ा तीस और तीस में पच्चीस जोड़ा तो पचपन। इसका मतलब इस आकृति में पचपन पचपन वर्ग हैं। अब इस वाली आकृति को अगर मैं गिनूं, इस वाली आकृति को अगर मैं गिनता हूं तो इस वाली आकृति में हमारे कितने वर्ग बैठेंगे, ठीक है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसे चले तब भी छः, ऐसे चले तब भी छः। तो क्या करना है, एक तरफ वाली सभी संख्याओं का हमें वर्ग कर लेना है। आप कहेंगे सर ये चीज़ तो हमारी समझ में आ गई, अब हमें वो सिखाइए जब हमारा सिमेट्री सेम ना हो, वो भी सिखाऊंगा। एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस। अब देखिए एक से लेकर जब पच्चीस तक हमने ऐड किया तो एक से लेकर पच्चीस तक मेरा कितना आया, पचपन आया। और पचपन में सीधा सीधा तीस जोड़ दो ना, कितने, छत्तीस है, तीस नहीं छत्तीस है, छः का वर्ग छत्तीस, तो पचपन में सीधा सीधा छत्तीस जोड़ दो, पाँच और छः ग्यारह का वन, कैरी का वन आ गया, ठीक है। पाँच और तीन आठ और कैरी का वन नौ, इक्यानवे हो गया भाई। इसमें कितने वर्ग हो जाएंगे, इक्यानवे। बात समझ में आ गई, आसान हो गया। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जिस प्रश्न का आपको इंतजार था वही प्रश्न अब आ गया। काउंट करिए, एक दो तीन एक दो, तो थ्री इंटू टू का है ये भाई, ये थ्री इंटू टू है। अब सिमेट्री सेम नहीं है, इसको काउंट कर लो चाहे एक दो तीन चार पाँच और एक दो तीन, ये फाइव इंटू थ्री है भाई। अब इनमें क्या होता है, अब इनमें क्या होता है वो जानना भाई, ठीक है। अब बात ये आ गई कि इसमें होता क्या है, ठीक है, इसमें क्या होना है वो आ गया, इनमें क्या होता है। आप कहेंगे अगर सर यहाँ पर फाइव इंटू फाइव होता तो हम कर देते, थ्री इंटू थ्री होता तब भी हम कर देते, लेकिन अब क्या करें, अब क्या करें, मैं बताता हूँ क्या करें। इधर से लास्ट वाली संख्या को उठाओ और इधर से भी लास्ट वाली संख्या को उठाओ, ठीक है। इधर से मैंने लास्ट वाली को उठाया थ्री, इधर से लास्ट वाली को उठाया टू, दोनों का गुना, ठीक है, दोनों का गुना, दोनों का गुना हो गया, प्लस कीजिए। अब इधर को उठाइए, इस वाली को उठाइए और इस वाली को उठाइए, क्या हो जाएगा थ्री गुने एक, एक आ गया, वहीं रुक जाना है। इन दोनों का हो गया, इन दोनों का हो गया, बात खत्म। तीन त्रिक्का भाई तीन दूने का छः, तीन एक कम, यहाँ पर कितना है देखिए, पहले हमने इन दोनों का क्या, अब इन दोनों का करेंगे तो यहाँ पर दो आएगा, मैंने गलती से थ्री लिख दिया, दो आएगा, तो दो एक कम दो हो गया, दोनों को जोड़ना है तो छः और दो कितना आठ। तो इस आकृति में कितने वर्ग होंगे, इस आकृति में होंगे हमारे आठ वर्ग। कितने वर्ग भाई, आठ वर्ग होंगे। आसान है, कैसे आसान है मैं गिना भी सकता हूं। जब आपकी ये वाली आकृति हो तो इसमें पांच वर्ग होते हैं, एक दो तीन चार और एक बड़ा वाला पांच, तो ये पांच तो हो गए। पांच के बाद एक ये छः और एक ये सात, सात के बाद में एक ये वाला वाला काउंट हो जाएगा इधर आठ। बस छोटा था इसलिए काउंट करके बता दिया, लेकिन ट्रिक वही लगेगी। अब यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, लास्ट लास्ट वाली संख्याओं का गुना करेंगे, तो मैं पाँच ले लेता हूँ इधर से लास्ट, इधर से लास्ट में थ्री ले लेता हूँ, दोनों का गुना, फिर प्लस, फिर इधर से सेकंड लास्ट और इधर से ये हो गया, तो चार और दो का गुना करूंगा मैं, चार गुने दो, फिर प्लस, अब इनका भी हो गया, अब इनका बचा है तो दो गुने एक कर दूंगा मैं, दो गुने एक, ठीक है। पाँच तिरिक का पंद्रह प्लस चार दुने का आठ प्लस दो एक कम दो, ठीक है, दो एक कम दो हो गया भाई। देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, इन दोनों का गुना कर लिया, इन दोनों का कर लिया। अब तीन का गुना होगा एक से, दो का नहीं तीन का, गलती से तीन का, तीन एक कम तीन, क्योंकि यहां पर पांच का तीन से हुआ, चार का दो से हुआ, तो तीन बची ना यहाँ पे, तो तीन का एक से होगा। जहां पर एक आ गया वहीं पे रुक जाना है। तो पंद्रह प्लस आठ प्लस तीन कितना हो गया भाई, पंद्रह में आठ जोड़ेंगे बाईस और बाईस में तीन जोड़ेंगे कितना, पंद्रह में आठ जोड़ेंगे तेईस, तेईस में तीन जोड़ेंगे छब्बीस हो गया। तो इस आकृति में कितने हो जाएंगे वर्ग, इस आकृति में हो जाएंगे छब्बीस वर्ग। याद रखना, आप कहेंगे दो कहाँ चला गया, दो कहीं चला गया, उसे भूल जाओ दो को, लास्ट लास्ट वाली से चलेंगे ऐसे, ये लास्ट वाली का गुना, ये गुना, अब ये फर्स्ट का और इसका होगा क्योंकि चार के बाद तीन की बारी, इधर दो के बाद एक की बारी, तो इन दोनों का हो जाएगा, इसे छोड़ देंगे बीच में एक्स्ट्रा आ रहा तो, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न काउंट कीजिए, एक दो तीन चार, एक दो तीन, तो करना क्या, वही लास्ट लास्ट वाली संख्याओं का गुना, इधर से ऐसे गुना, फिर ऐसे हो जाएगा। तो चार का तीन से गुना, चार गुने तीन प्लस तीन का दो से गुना, तीन गुने दो प्लस दो का एक से दो गुने एक, चार त्रिक का बारह, तीन दूने का छः, दो एक कम दो, बारह छः अठारह, अठारह में दो जोड़ देंगे बीस। इस आकृति में कितने वर्ग हैं, बीस। इसे काउंट करो, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार, क्या करेंगे, वही लास्ट वाली संख्या गुना, तो चार गुने छः प्लस फिर इनका गुना पाँच गुने तीन, पाँच गुने तीन प्लस फिर इनका गुना चार गुने दो चार गुने दो प्लस अब किसका फर्स्ट बचा इधर से दो तक हो गया, एक बचा, यहाँ चार हो गया, तीन तक बचा, तो तीन का और एक का हो जाएगा, बीच में दोबारा इसे छोड़ दो, तीन गुने एक, ठीक है, एक पर आगे बात वहीं पर खत्म हो गई। चार छिंग चौबीस, ठीक है, प्लस पाँच तिरिक का पंद्रह प्लस चार दूने का आठ, तीन एक कम तीन, सभी को जोड़ना है, ठीक है, सभी को जोड़ना है, तो जोड़ेंगे कितना आएगा, चौबीस में पंद्रह जोड़ू मैं उनतालीस, उनतालीस में तीन जोड़ लूँ पहले तो बयालीस, बयालीस में आठ जोड़ूँ तो पचास। भाई इस आकृति में कितने वर्ग हो जाएंगे, इस आकृति में हो जाएंगे आपके पचास वर्ग। आसानी से समझ में आ रहा है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, आकृति आपको ऐसी दी गई है कि आप परेशान हो जाएं, लेकिन परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। जो ट्रिक मैंने आपको बताई है सबसे पहले उस ट्रिक को लगाइए, लग सकती है या नहीं, लग सकती है या नहीं। देखिए सबसे पहले ये जो आपको दी गई आकृति, इसे सॉल्व कर लीजिए ना, काउंट करो एक दो तीन, एक दो तीन, तो ये आपका जो वर्ग है इतना सॉल्व हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। एक ये थ्री इंटू थ्री बना, थ्री इंटू थ्री, जब थ्री इंटू थ्री बने तो एक तरफ वाली संख्याओं का वर्ग कर दो, तो एक का वर्ग करूंगा मैं एक, दो का वर्ग करूंगा चार, तीन का वर्ग करूंगा नौ। भाई जोड़ो सबको कितना हो जाएगा, एक और चार पाँच, पाँच और नौ चौदह। कितने वर्ग हो गए भाई इसमें, चौदह वर्ग हो गए यहाँ तक, ठीक है। तो ये यहाँ तक ये चौदह हो गए। अब चौदह के बाद बचा क्या, ये अलग जो बाहर जा रहा, एक ये, एक ये बचा, एक ये बचा, एक ये, तो चार वर्ग इसमें और जोड़ दो ना भाई, चार और जोड़ दो, चौदह में चार जोड़ूंगा मैं अठारह। इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो अठारह है। आसानी से हो गया प्रश्न। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है भाई, प्रश्न कठिन बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन आकृति कठिन बना के दे दी गई है, क्योंकि तरीका जो मैंने बताया है वो इसी तरीके से चलिए ना, ऐसे सॉल्व कीजिए। ये कल इसको अलग कीजिए ना, इसको काउंट करो आप, एक दो तीन, एक दो तीन, ये वर्ग पूरा काउंट होगा। आप ये मत सोचिए कि यहाँ से ऐसे लकीर जा रही है तो अलग हो गया कट करने, ये पूरा काउंट कीजिए ना, ये वर्ग है। तो ये थ्री इंटू थ्री बना, और जब थ्री इंटू थ्री बनेगा तो क्या, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, कितना हो जाएगा भाई इनका योग, चौदह हो जाएगा यहाँ तक, ठीक है, चौदह हो गया। अब एक वर्ग ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक चार और जोड़ दो भाई इसमें पहले के जैसे, तो अट्ठारह वर्ग इसमें भी है, ठीक है। ये अठारह वर्ग हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। और ये तो हमने थ्री इंटू थ्री का सिमेट्री पहले ही सॉल्व कर लिया। बात सभी को समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये दो आकृतियां हैं, अलग-अलग हैं। ये वाली जो आकृतियां हैं ये परीक्षा में कई बार पूछी जा चुकी हैं। आसान है, कठिन बिल्कुल भी नहीं, आसान। देखिए कैसे आसान। मैंने क्या बताया, इस तरीके की अगर कोई आकृति है तो उसे पहले सॉल्व कीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं ऐसा आकृति बताऊं, एक दो और एक दो, ठीक है, एक दो और एक दो। तो एक तरफ वाली संख्याओं का वर्ग करेंगे तो एक का वर्ग एक और दो का वर्ग चार, तो कितना हो गया भाई, दोनों को जोड़ेंगे पाँच, तो इसमें कितने वर्ग हैं, पाँच। उसी तरीके से आप इसको भी काउंट कर लो, तो ये एक दो और एक दो, तो एक तरफ वाली संख्या को वर्ग करेंगे तो एक का वर्ग एक और दो का वर्ग चार, जोड़ेंगे तो पाँच, तो पाँच और पाँच कितना, इसमें कितने वर्ग हैं भाई, दस वर्ग हैं। अब उसी हिसाब से आप इसे सॉल्व कीजिए। इस वाली आकृति में कितने बनेंगे, आपको अच्छे से मालूम है कि इस वाली आकृति में कितने बनते हैं, इस वाली आकृति में बनते हैं पाँच, ठीक है। और बिल्कुल ऐसी ही आकृति आपकी ये वाली भी है, क्योंकि ये एक वर्ग हो जाएगा, ये एक ये वाला वर्ग हो जाएगा, एक ये वाला हो जाएगा, एक ये वाला और एक ये बड़ा वाला, पाँच। तो ये वाली आकृति भी पाँच वर्ग बनाएगी और उसी तरीके एक आकृति ये है तो ये भी पाँच बनाएगी। तो इसमें कितने वर्ग हैं, पंद्रह। आसान था इसलिए ज़्यादा वक्त मैंने लगाया नहीं समझाने में, क्योंकि आप पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं तो समझेंगे, एक एक चीज़ अच्छे से बता रहा हूँ, ठीक है। बस वही कहना है हर बार की तरह कि वीडियो को शेयर करना है, एग्ज़ाम नज़दीक है, हो सकता है जितनी मदद आप कर पाएँ उतनी कीजिए, आपसे जितनी मदद हो पाए, जितने बच्चों तक आप शेयर कर पाएँ उतना शेयर कीजिए, ठीक है। हो सकता है कि यही प्रश्न इसी तरीके का किसी के एग्ज़ाम में पूछ लिया जाए और उसको मदद मिल जाए आपके द्वारा, ठीक है। इसलिए शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।